हाई अबरीबन आपसके फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है सो फ्रेंड्स आज आप लोग मैं इस वीडियो पर बताऊँगा कि दोस्ता आप लोगों पता है कि मेरा एक व्लोग चैनल भी है तो दोस्तो उस व्लोग चैनल पर मैं आई से एक सता पहले जब मैं व्लोग डालता था तो उसका कोई भी डेट फिक्स नहीं था कभी भी व्लोग डाल देता था मतलब जब मन हुआ कहीं गया कहीं घुमने गया तो व्लोग बना लिया तो डाल दिया कभी चार दिने में, कभी सब्ता भर में, कभी दस दिन में, मतलब कोई भी टाइम ठीक ठीकाना नहीं था कि कब मैं वीडियो डालू, लेकिन दोस्तों अगर आप लोगों में नहीं पता तो मैं बता दूँ, अभी मैं वन विक से रेगुलर ब्लोग डाल रहा हूं, पर डे, छ ब्लोग डाल रहा हूं मैं रोज, तो उसमें मेरा फाइदा क्या हो रहा है, मेरे चैनल का ग्रोथ कैसा स्पीड में बढ़ने लगा है, साथ ही अर्निंग जो है, वो पांच गुना बढ़ चुका है, पांच गुना, एक दो गुना नहीं, तो वो अर्निंग भी मैं सो करूँ तो वीडियो को दोस्ते एंड तक आप लोग देखते रहा ना, चैनल पर नहीं हो तो या सब्सक्राइब कर लेने साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेने, चलिए गाज, आज कि इस वीडियो को सुरू करते हैं, तो गाईज सबसे पहले हम बताता हूं कि डेली वीडियो डाल प्रेसा ये है कि मान लिजा आज आपने एक वीडियो डाला, और वो वीडियो मान लिजा कोई एक नए वीवर के पास गया, ठीके जो कि आपका सब्सक्राइबर नहीं है, उसके पास मान लिजा इंप्रेसन गया, वो आपका उस वीडियो को देखा, तो वो अगर वीडियो वीडियो डालोगे, आज डाला, कल भी डाला, तो अगर किसी नए वीवर ने आपकी वीडियो को देखा था, तो next वाला जो वीडियो आप डालोगे, वो भी वीडियो उसके recommendation में जाएगा, ये YouTube का fact है, YouTube का नहीं, all social media का, Facebook पे भी अगर आप कोई फोटो अपलोड करते हो, और देखा, तो कल भी आप जब वीडियो अपलोड करेगा, उसने चैनल का आपका subscribe नहीं किया है, फिर भी उसके पास आपकी वीडियो रोकेमेंडेशन में जाएगा, ऐसे में क्या होता है, उम्मीद बढ़ता है कि वो फिर से आपको उस वीडियो को देखे, और अगर वो regular viewer आ या फिर आपका चैनल ग्रो नहीं हो रहा, तो कोसिस करो कि रोज वीडियो डालने का व्यूज पर डिपेंड मत रहो, व्यूज को देखना ही नहीं कि मेरा क्या व्यूज आरह नहीं आरह, आपका मन में ये target होना चाहिए कि मुझे regular वीडियो डालना है, व्यूज को नहीं द तो गाइज अभी आप लोग देख सकते हो, मैंने यहाँ पर व्यूज का ग्राप खोल दिया है, मेरे ब्लॉग चैनल का लाश्ट 28 डेज का, दोस्तो सबसे पहले आई से एक सफता पहले जो है मेरे व्यूज कितने आते थे अभी आप लोग ग्राप पे देखो, मैं क्लिक कर ग्राप तो आप लोग देखी रहे हो कि पाहड के जैसे उचा भाग गया है, और इधर देखे व्यूज, एक लाग अस्ती हजार, दो लाग, दो लाग, ठीक है, एक लाग बिरासी हजार, एक लाग अंठाओनाचर, मतलब की डेड़ लाग से प्लस जा रहा है, दो लाग, द सब्सक्राइब बला ग्राफ खुल चुका है, और सब्सक्राइबर्स देखे, पहले मेरे कितने आते थे पर डे, तो पहले आते थे फिप्टी हंड्रेड, ठीक है, सौरी 500, 500 के रोज मान के चलो कि एवरेज आते थे अभी आप लोग देख सकते हो, पान सो नो, पान सो ब्या सब्सक्राइबर, तो आप लोग समझ सकते हो, कितना ज़्यादा ग्रोफ रेट में स्पीड आ चुका है, सिर्फ 6 दिन लगातार ब्लोग डालने की वज़ा से, ये होता है डेली वीडियो जालने का, अब दोस्तों मैं आप लोग अर्निंग का ग्राफ दिखाऊंगा, लेकि कभी 50 डॉलर कभी 60 डॉलर, तो इस हिसाब से आप लोग 30 डेज का मल्टिप्लाइ करके समझ सकते हो, कि कितना डॉलर हो रहा है, मान के चलू कि अप्रोक्स 1500 डॉलर, आप 1500 डॉलर का जो वेल्यू होता है, वो इंडियान रूपीज में करीबन 1 लाक रुपिया होता है, लेकि आप लोग को मैंने दावा किया है कि दिखाऊंगा तो दिखाऊंगा, तो गाइज मैंने अभी जो है, इस्टाग्राम के इस्टोरी पर जाकर के, जो मेरा अर्निंग का जो ग्राफ है, उसका इस्टोरी मेंने डाल दिया है, जाकर के मेरे इस्टाग्राम के अकाउंड पर ज चेक करने जाओगे तो अगर जाते हो तो यार फॉलो भी कर ले ना इस्टाग्राम पर क्योंकि आप लोग नए नया अपडेट्स जो भी कुछ आते हैं मैं इस्टाग्राम पर डालता रहता हूँ कुछ भी नया अगर चोटा मोटा यूट्यूब का कुछ नया अपडेट आता है तो वो भी इस्टाग्राम के मैं इस्टोरी पर डाल देता हूँ क्योंकि छोटा चोटा अपडेट का बारे में वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता तो आप लोग चाहो तो फॉलो भी कर सकते हूँ और वहाँ पर अर्निंग का ग्राब भी आप लोग जा करके देख सकते हूँ मैंने एजे प्रूफ वहाँ पर डाल भी दिया है